Good morning students, welcome to Hindi class. I am Seema Jain. पिछले वीडियो में आप वर्णमाला का अभ्यास कर चुके हो, अब उसी के आगे खाली स्थान भरो का अभ्यास करते हैं। आप स्क्रीन पे ध्यान से देखिए। खाली स्थान भरो, खाली स्थान भरो जहाँ वर्ण लिखे हैं उसके बाद जो वर्ण खाली है उस जगह में आपको उस वर्ण को भरना है। जैसे क, तो क के बाद क्या आता खाली जगह में क्या लिखेंगे? ख। ग के बाद घ, ग के बाद क्या आता है? घ, और फिर अंग। फिर च, तो च के बाद खाली जगह में क्या आएगा? छ, च के बाद छ। और ज के बाद खाली जगह में क्या आएगा? झ, क्या आएगा? झ। अब ट, तो ट के बाद क्या आता है? ठ, खाली जगह में क्या भरा है? ठ। अब ड के बाद खाली जगह में क्या भरेंगे? ढ, ढ ढक्कन का। अब त, तो त के बाद क्या आएगा खाली जगह में? थ, थ थर्मस का। The, the के बाद खाली जगह में क्या आएगा फिर? ध, ध धनुष का। फिर प, तो प के बाद क्या आता है? फ, तो खाली जगह में क्या भरा आपने? फ। फिर ब, और ब के बाद खाली जगह में क्या आएगा? भ, भ भटे का। फिर य, तो य के बाद खाली जगह में क्या आएगा? र, र रस्सी का। और ल के बाद खाली जगह में क्या आएगा? व वजन का। श, श के बाद खाली जगह में क्या आएगा? स सड़क का। ह, ह के बाद खाली जगह में क्या आएगा? क्ष, क्ष क्षत्रिय का। और श्र के पहले क्या आएगा? यज्ञ। तो ये खाली स्थान पूर्ण हो चुके हैं। सही जोड़ी बनाओ, यानी आपको चित्र देख के सही मिलान करना है। जैसे फ, तो फ का चित्र कहाँ है? उसको फ से मिलाना है। फिर ग, ग से क्या होता है? गमला, तो गमले में मिलाना है। घ, घ से क्या होता है? घर, तो घर में मिलाना है। क से क्या होता है? कमल, तो कमल में मिलाना है।
प, प से क्या होता है? पतंग, तो आपको पतंग से मिलाना है। न से क्या होता है? नल, तो नल से मिलाना है। थ से थर्मस, तो थर्मस से मिलान करना है। ट से टमाटर, तो टमाटर से मिलान करना है। शुद्ध लेखन, शुद्ध लेखन शब्द पहले क्या लिखा है? अ, उ, च, ज और ए। फिर ठ, क, ढ, ग, थ, घ, त, ड, द, आ। इसका आपको घर में अभ्यास करना है। फिर न, ई, प, ख, म। मुझे लगता है आप खाली स्थान भरो और सही जोड़ी सीख चुके हो। इसका घर में बार-बार अभ्यास करिए। घर में रहिए, सुरक्षित रहिए। अगली क्लास में फिर मिलेंगे। Bye bye.